तो वेलकम है दोस्तों। देखिए, जितने भी लोग झारखंड में टीचर की वैकेंसी के अपडेट का इंतजार कर रहे थे उनके लिए एक बिग अपडेट है, बड़ी अपडेट है। और सूचना क्या है कि झारखंड में जितने भी पचास हजार सहायक अध्यापक की भर्ती होनी थी उनके लिए सारा रास्ता साफ हो गया है। वैसे तो बोलते बोलते छः महीना बीत गया, लेकिन अब देखते हैं क्या इनकी दलीलें हैं या फिर क्या यहाँ पे न्यूज मिलता है हमें। तो बावन सौ से लेकर के दो बीस हज़ार दो सौ रुपये तक मिलेगा आपका वेतनमान, ठीक है। अब देख लेते हैं क्या बोला गया है। बोला गया है कि हमारे झारखंड राज्य में सहायक अध्यापक यानी कि सहायक आचार्य की नियुक्ति पुराने वेतनमान यानी कि तिरानवे सौ से लेकर के चौंतीस हज़ार आठ सौ और ग्रेड पे बयालीस सौ पर नहीं होगी। अब जो है घटा दिया गया है, इनकी नियुक्ति बावन सौ से लेकर के बीस हज़ार दो सौ वेतनमान, ठीक है, और चौबीस सौ से अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पर ही आपकी जो है नियुक्ति होगी। इसी आधार पर प्राथमिक स्कूलों में बहाल होने वाले सहायक अध्यापक को छब्बीस हज़ार रुपये और मिडिल स्कूल में नियुक्ति होने वाले सहायक अध्यापक को अट्ठाईस हज़ार रुपये वेतन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे वेतन के बारे में इन्होंने एक परफेक्ट बात बोल दी है, फिक्स बात बोल दी है। और पुराने वेतन वाले शिक्षकों को नियुक्ति के समय चालीस हज़ार रुपये मिलते थे, यानी कि अब जो है महंगाई बढ़ने के बाद यहाँ पे आपका पेमेंट घट रहा है, ठीक है, बहुत अच्छा है। <laughs> वो नाना पाटेकर का डायलॉग सुने हैं ना, बस बिल्कुल वही चीज़ बोलने का मन करता है। देखिए, रांची हिंदुस्तान ब्यूरो में क्या बोला गया है, झारखंड के प्राथमिक या प्रारंभिक स्कूलों में पचास हजार सहायक आचार्यों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। जून में ही झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि जेएसएससी इसका विज्ञापन निकाल देगा, यानी कि इसी महीने में निकाल देगा। देखिए, तो बोला तो गया है कि इसी महीने में आ जाएगा। राज्य में बुधवार को कैबिनेट की बैठक में प्रारंभिक स्कूलों के लिए सहायक आचार्य संवर्ग नियुक्ति प्रोन्नति व सेवा शर्त संशोधन नियमावली 2023 को राज्य मंजूरी दे दी गई है, ठीक है। अब किसका इंतजार है तो वो भी हम लोग अभी जानते हैं। देखिए, जून से ही प्रारंभिक या प्राथमिक व मिडिल स्कूलों में, जो कि क्लास पहली से आठवीं तक के स्कूलों में पचास हजार टीचर की नियुक्ति होगी, सहायक अध्यापकों की नियुक्ति होगी, ठीक है। पहले चरण में पच्चीस हजार नौ सौ छियानवे सहायक आचार्यों की नियुक्ति होगी, यानी कि लगभग छब्बीस हजार, जबकि दूसरे चरण में चौबीस हजार चार सहायक आचार्य की बहाल किए जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया है कि नियमावली मंजूरी के बाद अब स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग जून के पहले या दूसरे सप्ताह में कार्मिक विभाग को नियुक्ति की अनुशंसा में भेज देगा। इसमें जिलावार पदों की रोस्टर क्लियरेंस की रिपोर्ट के साथ साथ संशोधित नियमावली भेजी जाएगी। शिक्षा विभाग से अनुशंसा मिलने पर कार्मिक विभाग झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को नियुक्ति अधियाचना भेजेगा, ठीक है। इसके बाद बोला गया है कि जिसके बाद जेएसएससी यानी कि झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा नियुक्ति का विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट आएगा। जेएसएससी जुलाई से ऑनलाइन आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू कर देगा, ये भी इन्होंने बोल दिया है। अब देख लेते हैं तो बोला गया है कि 2016 टेट पास वाले को मिलेगा पहला मौका, ठीक है। 2016 में जितने भी लोग टेट पास किए हैं झारखंड टेट, उनको पहला मौका मिलेगा। कैसे मिलेगा, क्यों मिलेगा, वो चीज़ें आइए अगर देखते हैं, दिया गया है तो। सहायक आचार्य की नई नियुक्ति में 2016 में शिक्षक पात्रता परीक्षा पास किए तिरपन हज़ार अभ्यर्थियों को बहाल जो है पहली बार मौका मिलेगा, ठीक है। वहीं 2013 टेट पास करीब अड़तालीस हज़ार अभ्यर्थी भी इसके लिए आवेदन कर सकेंगे, यानी कि 2013 और 2016 में दोनों कोई अप्लाई कर पाएंगे। इधर तिरपन हज़ार कैंडिडेट और इधर अड़तालीस हज़ार कैंडिडेट, मतलब कि लगभग एक लाख कैंडिडेट यहाँ पे, एक लाख एक हज़ार कैंडिडेट को यहाँ पे मौका मिलने वाला है। इस नियुक्ति में अभ्यर्थियों की अधिकतम उम्र सीमा में भी अन्य नियुक्ति से ज़्यादा छूट दी जा सकती है। हमको लगता है पचास साल तक पहुंचा देगा यार, पचास या पैंतालीस, ठीक है। और बाकी अब देखिए क्या क्वालिफिकेशन रहेगा, अभी कुछ भी डिटेल में नहीं बताया गया है। कब से फॉर्म अप्लाई शुरू होगा ये तो केवल बोला गया है कि जुलाई से शुरू हो जाएगा, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें जितने भी रहेंगी वो सारी चीज़ें हम आपको इसी चैनल के माध्यम से अपडेट देते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। झारखंड की हर एक छोटी से बड़ी न्यूज़ और सरकारी से प्राइवेट तक की न्यूज़ आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट दी जाएगी। तो अगर आपका कोई दोस्त इसी तरह के अपडेट से जुड़ा हो, टीचिंग लाइन के प्रोफेशन से जुड़ा हो, तो प्लीज़ उन तक वीडियो को शेयर कीजिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड, जोहार। नमस्कार।